नमस्ते सर।
नमस्ते जी।
नमस्ते।
नमस्ते प्रणाम।
नमस्ते सर, आप सबका स्वागत है VigyaVastuNAstrology के एक और वीडियो में। और आज हम एक बहुत ही बेसिक बट बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे, जो हम बिगनर में सीखते तो हैं बट आगे चल के हम कहीं ना कहीं उसको इग्नोर करना शुरू करते हैं ना, भूल जाते हैं, उसकी इंपॉर्टेंस को भूल जाते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है भाव के ऊपर। हमारे सबको पता है कुंडली में बारह भाव हैं, पर उन भावों में क्या क्या खजाने छुपे हैं, हर भाव के पीछे क्या कहानी है, उसके लिए हम एक छोटा सा डिस्कशन करेंगे हमारे favourite astrologer teacher Dinesh sir के साथ। Welcome sir.
नमस्ते ऑल ऑफ यू, आप सभी को प्रणाम।
नमस्कार सर। तो एक छोटा सा सर मेरे पास वही एक क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट है, मैं क्वेश्चन पूछूँगा, आप गुरु हैं, आप आंसर करिए।
जी।
तो सर सबसे पहले मेरा बेसिक क्वेश्चन जो है, भाव से हम क्या समझे? इंग्लिश में तो हमें पता है हम इन्हें houses कहते हैं, पर ये एक बहुत ही लूज डेफिनेशन है। हिंदी में हर जगह भाव लिखा गया है, तो एग्जैक्टली हम भाव से क्या समझे? क्या हमें मत लेना चाहिए भाव के शब्द से?
देखिए, भाव बेसिकली अगर हिंदी शब्द का अगर भावार्थ निकाला जाए तो दैट इज द भावना। इन फैक्ट ये है कि आपका, आप इसको हाउस कह लीजिए, इसको भाव कह लीजिए, इसको कुछ भी कह लीजिए, हमें पता है कि भचक्र पूरा 360 डिग्री का है और हमारे पास में टोटल उसको जो है 12 भागों के अंदर डिवाइड कर लेना। एक एक हिस्सा जो है अब आप उसको हाउस कहिए, उसको भाव कहिए, आप कुछ भी आप उसको कह सकते हैं। और सबसे बड़ी कमाल की चीज यह है कि इस 360 डिग्री के अंदर किसी का भी संपूर्ण जीवन, संपूर्ण ब्रह्मांड उसी के अंदर समाया हुआ है। 360 डिग्री समान अंशों के ऊपर हम लोगों को जो है एक एक भाव 12 के अंदर विभाजित है, 12 राशियां हैं और 12 ही हम लोगों को भाव मिल रहे हैं यहाँ पर। भाव देखिए, मैं ये कहूंगा कि भावों को कंप्लीटली आप लगन से लेकर के फर्स्ट हाउस से आप जाएंगे तो एक, एक यात्रा की तरह अगर हम लोग लें ना किसी के भी जीवन को, तो हम लोग एक भाव मान करके चलें कि आदमी व्यक्ति जो है आगे की तरफ यात्रा के अंदर जा रहा है तो पहले एक, एक भाव से या एक घर से दूसरे घर के अंदर आगे बढ़ रहा है, फिर उसके आगे बढ़ रहा है, तो एक, एक तरीके से जीवन ही यात्रा है पूरा कंप्लीटली, और वो इसी के अंदर समाहित। प्रारंभ कहां से हो रही है? प्रारंभ आपके लगन स्थान से। सो जो लगन स्थान है आपका और लगन स्थान का जो फर्स्ट हाउस है वही आपका जो जीवन का जो दिशा है, सब कुछ जो तय करने वाली चीज है वो आपका लगन स्थान तय कर। 12 राशियां हैं और जो आपके जन्म के समय जो भी राशि का उदय हो रहा है वही राशि आपके लगन स्थान के अंदर आएगी और वही आपकी जीवन की नियति जो भी है उसको तय करने वाली वो बन जाती है।
जी सर, ये मतलब आई थिंक हमारा हेल्प हो गई हमारे भाव को समझने के लिए। अब सर हम भाव की बात करते हैं तो भाव के साथ हमेशा हम जो बोल रहे होते हैं भावेश। <clears throat> हर कोई कहते हैं हमें रिजल्ट देखना है, भाव और भावेश दोनों को देखना है। तो हम कैसे डिफ्रेंशिएट करें कि हमें क्या चीज़ भाव से देखनी है, क्या भावेश से देखनी है? फॉर एग्जाम्पल अगर हम मदर की बात करें, घर की बात करें, तो भाव भी चौथा है, उनका एक भावेश होगा। हम इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करें, भाव कब देखना है, भावेश कब देखना है?
देखिए, भाव और भावेश, और बल्कि इसके अंदर एक चीज और ऐड होती है, वो है कि आपका कारक। हम लोगों को जब भी किसी भी भाव को देखना, ऑब्वियसली हम लोगों को पता है कि फर्स्ट हाउस जो आपका लगन है, प्रथम भाव जो है वो आपको रिप्रेजेंट करता है, और बारह भावों के क्या क्या कारकत्व वो ऑलमोस्ट ज्यादातर हम लोग स्टूडेंट्स को आप लोगों को पता है। यहां पर देखिए भाव जो है वहां पर कोई भी प्लेनेट बैठा हुआ, इसको एक इस तरीके से भी हम लोग ले सकते हैं कि आप भी, जैसा मैं बताया कि एक यात्रा के ऊपर निकला हुआ है, ये जीवन एक यात्रा है, आपके बचपन से स्टार्ट होती है और जब तक आप रहेंगे यहाँ धरती के ऊपर तब तक ये यात्रा आपकी जर्नी चलती रहेगी। इसको आप कार की तरह मान लीजिए, एक एक भाव को, उस भाव के अंदर आपके कौन-कौन से लोग बैठे हुए हैं, वो एक्चुअली उस पर्टिकुलर भाव के अंदर आपकी स्थिति जो एनवायरनमेंट है उसको शो करता है। जिस भी भाव के अंदर आपके मान लीजिए कि नेचुरल मैलेफिक प्लेनेट ज्यादा बैठे हुए हैं, तो स्वाभाविक रूप से वहां पर वो भाव जो है वहां पर सुख की तो अनुभूति होगी नहीं। भाई हमारे पास में ग्रह हैं, हमारे कितने नौ हमारे जो ग्रह हैं, उन ग्रहों के अंदर पाप ग्रह भी हैं और वहां पर शुभ ग्रह भी हैं। तो सीधी सी चीज ये कि पाप ग्रहों का मतलब क्या होगा? पाप ग्रहों का मतलब आप मान करके चलिए कि जो पर्सन वो जो कि वॉरियर भी है, फाइटर्स भी हैं, वो सारे के सारे जो है पाप ग्रहों के अंतर्गत आ जाएंगे। और जो बहुत अच्छे लोग हैं, शुद्ध सात्विक लोग हैं, भोले वाले लोग हैं, वो आपकी शुभ ग्रह मान करके चल लीजिए, जिनका काम है कि लोगों को शुभता प्रदान करना। अब एक भाव के अंदर सपोज कीजिए कि केवल और केवल पाप ग्रह बैठे हुए हों, वो ज्यादा अच्छा होगा, या एक वो भाव जिसके अंदर केवल और केवल शुभ ग्रह बैठे हुए हों वो ज्यादा अच्छा होगा। मतलब एक में अशुभ हो और एक में आपका शुभ हो, तो स्वाभाविक रूप से हम सब मान करके चलेंगे कि जहां पर शुभ ग्रह बैठे होंगे या शुभ ग्रह बैठा हुआ वो भाव ज्यादा अच्छा है। तो इन इफेक्ट ये भी है, शुभ ग्रह जो है जिस भी भाव के अंदर बैठा हुआ होगा तो वो भाव का जो आ, बोलता है ना कि एनवायरमेंट जो उस पर्टिकुलर भाव से रिलेटेड या उस लाइफ के पार्ट से रिलेटेड, वो आपका हमेशा सुखद रूप से आपके सामने प्राप्त। और पाप ग्रह यदि बैठे होंगे तो वहां पर ऑब्वियसली कि वहां पर कोलाहल भी होगा उस पार्ट के अंदर। वहां पर मान लीजिए कि फोर्थ में है तो वहां पर आपके घर का पीस नहीं होगा, सेवंथ में है तो वहां पर मैरिड लाइफ के अंदर कोई ना कोई अप्स एंड डाउन रहेगा हमेशा। लेकिन इसको एक चीज को इसको हमेशा मान करके चलिए, उसके अंदर बैठे हुए जो प्लैनेट्स हैं वो किराएदार की तरह है, वो ओनर नहीं। फाइनल जो अथॉरिटी है वो होता है आपके लैंडलॉर्ड के ऊपर, उस भाव का स्वामी। सो कितना भी कोलाहल मचा हुआ हो किसी भी भाव के अंदर, चाहे वो पहले भाव के अंदर है, चाहे वो आपके सातवें भाव के अंदर है, चाहे वो चौथे भाव के अंदर है, एक्स वाई जेड, शुभता आपका फाइनल रिजल्ट किस प्रकार से आपके जीवन में प्राप्त होगा वो निर्भर करेगा उस भाव के स्वामी के ऊपर, बिकॉज ड्राइवर जो है वो आपका भाव का स्वामी। एक आसान शब्द में मैं बता देता हूं कि, आ, मान लीजिए कि आपके पास में लग्जरी कार है, ओके, जिसके अंदर वो आजकल वो बोला जाता है ना कि वो सुपर लग्जरी कार मान लीजिए जो भी है, अगर उसका ड्राइवर परफेक्ट नहीं और वो परफेक्ट नहीं है तो इसका मतलब वो कहां तक लेकर के जाएगा आपको, वो लंबी यात्रा नहीं कर सकता। और एक सपोज कीजिए कि कार है लेकिन उसके पास में बहुत ज्यादा लग्जरीज नहीं है, लेकिन उस कार का जो ड्राइवर वो बहुत ज्यादा परफेक्ट है। अब सेफ्टी से अपने गंतव्य पे कौन लेकर के जाएगा?
जिसका ऐसा ड्राइवर अच्छा है, जिसका अच्छा है,
ठीक है, ड्राइवर अच्छा है तो इसका मतलब ड्राइवर का इंपॉर्टेंस ज्यादा अच्छा है। इसका मतलब house lord is very important, जो जिसको हम लोग बोला जाता है भाव का स्वामी, जिसे बोला जाता है भावेश।
मतलब हम भावेश,
मुझे धन अच्छा मिलेगा नहीं मिलेगा, सेकंड हाउस के अंदर प्लैनेट्स भी जिम्मेदार हैं, ठीक है वो देते हैं, लेकिन उसका जो लॉर्ड है वो ज्यादा महत्वपूर्ण, वो है कर्ता। तो दूसरे भाव का भावेश जो है वो महत्वपूर्ण है धन की स्थितियों की।
मतलब जो उस भाव में है वो हो गए किराएदार, पर जब तक भावेश स्ट्रांग नहीं है, लैंडलॉर्ड स्ट्रांग नहीं है, तो जितने भी अर्जी अच्छे किराएदार हों हमें रिजल्ट मिलने में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम दिखेगी।
यस, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम यस आएगी।
भावे भाव इंपॉर्टेंट है एनवायरनमेंट दिखाने के लिए, पर भावेश रिजल्ट देगा।
जैसे मान लीजिए कि लगन स्थान है, लगन स्थान के अंदर पाप ग्रह बैठे हुए होंगे तो हम लोग बहुत लोग बहुत, बहुत से लोग बोलते हैं कि व्यक्ति को बहुत परेशानियां होंगी, ये है वो है। और कई बार ऐसा होता है कि वो उसका जो लगना लॉर्ड का जो, जो लगन भाव जो स्वामी है, जो लग्नेश है, वो अच्छी स्थिति के अंदर बैठा हुआ है, सुखद स्थिति के अंदर बैठा हुआ है, तो व्यक्ति को कोई परेशानी नहीं होती। तो इसका मतलब कि व्यक्तित्व में कुछ एस्पेक्ट डाल सकते हैं, लेकिन आउटकम फाइनल कहां से मिलेगा वो भाविश निर्भर।
ऐसे ऐसे भी देखा है सर, जब लग्न में मैलेफिक होते हैं ना तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा साहसी हो जाता है व्यक्ति। अगर बा- लग्नेश स्ट्रांग हो, वो वीक हो गए तो है, बट अगर लग्नेश स्ट्रांग है और लग्न में थोड़े से मैलेफिक हो या तो कहीं ना कहीं साहस बढ़ जाता है दुनिया के अगेंस्ट काम करने में।
मैं ऐसा तो नहीं कहूंगा, देखिए आ, कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जो दुनिया के अगेंस्ट काम करे। देखिए सब हर हर व्यक्ति का एक नियति है, हर ग्रह का एक अपना पोर्टफोलियो। ओके, शनि बैठेगा तो एक्चुअली में शनि का जो, जो भी नैसर्गिक वृत्ति है वो आएगी।
जी जी।
अगर मंगल है तो उसका नैसर्गिक वृत्ति है वो आएगी, और नाम से ही पता लग जाता है कि मंगल लगन में बैठा हुआ है साहब। मंगल लगन में बैठा हुआ तो व्यक्ति कैसा होगा साहब, बहुत ज्यादा एनर्जेटिक होगा साहब, या बहुत ज्यादा बोलते हैं ना एग्रेशन वाला होगा।
जी
लेकिन कौन सी राशियों के अंदर है तो वहां राशियों का इफेक्ट भी पड़ेगा।
बिल्कुल सर।
अगर अच्छी राशियों के अंदर, अच्छी स्थिति के अंदर है तो व्यक्ति के लिए पॉजिटिवली है, है ना। बट वो और अच्छा, मेन चीज ये है, पाप ग्रह यदि लगन में भी आ जाए तो कोई डरने वाली चीज नहीं है वहां पर, यदि उसका लगन का भाव का जो स्वामी अच्छी स्थिति के अंदर बैठा हो। This is more important.
मतलब भाव इंपॉर्टेंट है पर भावेश ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब सर आपने एक वर्ड बोला बीच में, डर। तो लोग ज्योतिष करते हैं और डरते बहुत हैं, और डरते किससे? त्रिक भावों से, कि भाई छठा का स्वामी जहां बैठा वो खराब, अष्टम का स्वामी जहां बैठा वो खराब, द्वादश का स्वामी जहां चला गया वो भाव खराब। तो क्या हमें इन त्रिक भावों से डरना चाहिए या इनके लिए और भी कुछ है जो हम मिस कर रहे हैं?
दुनिया में एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसके छठे भाव छह सिक्स्थ हाउस ना हो, जिसके एट्थ हाउस ना हो, जिसके ट्वेल्थ हाउस ना हो, इनके लॉर्ड्स ना हो, कहीं ना कहीं उनको बैठना। और डरना तो किसी से है ही नहीं। इन फैक्ट ये है, आपका हर भाव जो है, एक से लेकर के आपके बारह तक जो भी भाव है वो उनके साथ में शुभ कारकत्व भी जुड़े हुए हैं, उनके साथ में अशुभ कारकत्व भी जुड़े हुए हैं। और जो भी बेसिक कारकत्व वो अपना वर्क करते हैं हमेशा। छठा भाव, आठवां भाव या बारहवां भाव, मैं ये नहीं कहूंगा कि हमेशा ही अशुभ करते हो। छठा भाव अगर मान जो सिक्स्थ हाउस है आपका ना, सिक्स हाउस तो आप मान करके अर्थ त्रिकोण का एक महत्वपूर्ण भाव, उपचय स्थानों में भी एक है। यदि छठा भाव आपका स्ट्रेंथ के अंदर नहीं है, देखिए बात को समझिएगा यहाँ पर ना, छह, आठ और बारह भाव जो है स्ट्रेंथ में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वो लग्नेश से ज्यादा स्ट्रेंथ के अंदर नहीं होनी चाहिए, लगन भाव से ज्यादा स्ट्रेंथ में नहीं होनी चाहिए। उस कंडीशन में व्यक्ति को प्रॉब्लम्स आ सकती है। अदरवाइज सिक्स हाउस जो है, सिक्स हाउस कंपटीशन में फाइट करने के लिए आपको दुनिया के अंदर आगे बढ़ने के लिए बहुत ज्यादा साहस की जरूरत पड़ती है, लड़ने की, कंपटीशन में बोला जाता है ना कि आगे जाने के लिए, that is a six house. जब तक आप कंपटीशन नहीं लड़ेंगे आप जीवन के अंदर आगे आप बढ़ेंगे नहीं, वो छठा भाव बताता है।
जी सर।
आठवां भाव जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन है, ट्रांसफॉर्मेशन वहां से मिलते हैं लोगों को लाइफ के अंदर ना, और उसके साथ में कई चीजें जुड़ी हुई भी हैं, लेकिन वहां पर भी कंडीशन सप्लाई होता है। बहुत सारी कंडीशंस हैं। जब एट्थ लॉर्ड, अगर एट्थ लॉर्ड की मैं बात करूं, वो किस कंडीशन के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएटर बनता है, तो सर्टेन ऑफ कंडीशंस ना, जहां पर भी एक साथ एक ही भाव के अंदर, आप इसको इस तरीके से देखिएगा, हाउस लॉर्ड कोई सा भी परेशान अशुभ नहीं है इतना ज्यादा। वो अशुभ केवल तब होते हैं जब एक के साथ में मल्टीपल कुछ नेगेटिविटी एक साथ में ऐड हो जाए। सपोज कीजिए कि एट्थ हाउस लॉर्ड है, उसके साथ में सिक्सटी फोर्थ का जो है नवांश, जो चौसठवां नवांश उसका स्वामी ऐड होता है, वहां पर बाईसवां द्रेष्काण का स्वामी भी आ जाए, वहां पर अवयोगी प्लेनेट भी आ जाए, दग्ध राशि भी आ जाए, गुलिगा वहां पर आ जाए, और मोस्ट ऑफ द टाइम आप
जी। ये तो सर एक कॉकटेल कॉकटेल बन गया पूरा।
एग्जैक्टली, तो इन इफेक्ट ये कि अकेला प्लेनेट कभी भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएटर नहीं बनता। और स्पेसिफिकली यदि एट्थ हाउस जो है, एट्थ हाउस का लॉर्ड है या सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड है या ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड है, इवन ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड तो देखिए न्यूट्रल बोला जाता है बार बार भाव ना, और वो एक्चुअली आपके लिए शुभ करेगा अशुभ करेगा वो निर्भर करेगा बहुत सारी अन्य चीजों के ऊपर, उसका सेकंड साइन कहां पर है।
जी। जी।
सिक्स्थ हाउस जो है आपका उपचय स्थान में आ जाता है, त्रिक हाउस तो है लेकिन वो उपचय स्थान के अंदर आ जाता है, थ्री सिक्स टेन एंड इलेवन, तो वो बहुत महत्वपूर्ण भाव हो गया।
जी। बिल्कुल।
एक भाव आपका अष्टम आ गया। अब अष्टम स्थान जो प्रॉब्लम्स क्रिएटर तो बनता है, लेकिन वो मैंने कंडीशंस आपको ऑलरेडी बताई हैं और आती है मैक्सिमम प्रॉब्लम्स केवल तब आती हैं जब वहां पर मल्टीपल आप कोई भी कॉम्बिनेशन आप नेगेटिव देखें।
जी। मतलब आप हमें ऐसे डरना नहीं चाहिए, पर हमें एक जो एक प्रॉपर डिसीजन देखना चाहिए पहले कि ज़्यादा मैलेफिक तो नहीं है, अगर क्योंकि सिक्स भी इंपॉर्टेंट है, अगर हम ज्योतिष करें तो हमें तो अष्टम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बाद
देखिए अब सीधी चीज ये है, आपको मैं बताऊं, छठा भाव क्या चीज है, वो है आपका कंपटीशन।
कंपटीशन।
जिस भी भाव में जाएगा वहां पर जाकर के वो आपको संघर्ष करवाएगा, उसको अपना काम करना है, ठीक है।
जी।
अब वो संघर्ष तो वैसे भी लाइफ में इंसान करने के लिए आया है।
बिना संघर्ष तो सर सीख ही नहीं सकते।
फोर्थ हाउस में तो फोर्थ हाउस से रिलेटेड वहां पर संघर्ष करने पड़ेंगे साहब, लेकिन इसके ऊपर निर्भर ये करेगा कि उसके ऊपर अन्य प्रभाव कौन से, है ना।
जी। जी।
अष्टम स्थान है आपकी लाइफ के अंदर सडन इवेंट्स लेकर के आने वाला है। नवे भाव, नवा भाव आपका धर्म का है और बारहवें, नवे से बारहवां भाव जो आपका अष्टम हो जाता है, जो कि आपका अधर्म के लिए या सिन के लिए या पाप कर्म के लिए। तो इसका मतलब ये कि एट्थ हाउस लॉर्ड जिस भी भाव के अंदर जाएगा उस भाव से रिलेटेड जो है आपकी लाइफ के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन होना, अचानक बदलाव होना, सडन इवेंट्स लाइफ के अंदर होना, या वहां पर पाप कर्म, पाप कर्म होना, या इस तरह की कोई ना कोई चीज वहां पर पॉसिबल है आपका एट्थ लॉर्ड की वजह से, ठीक है।
जी सर।
लेकिन वो होगी कि नहीं होगी, एक अकेला प्लेनेट कभी कुछ नहीं करता, दैट्स फॉर श्योर कि वो जहां पर भी जाएगा आपका, मान लीजिए किसी का फोर्थ हाउस की बात करो, फोर्थ हाउस में बैठा हुआ है, तो इसका मतलब वहां पर लाइफ के अंदर व्यक्ति विशेष को जो है sudden ups and down face करने पड़ेंगे कभी ना कभी। लेकिन वो कब करने पड़ेंगे और किस लेवल के करने पड़ेंगे वो निर्भर करेगा एट्थ हाउस जो फोर्थ हाउस है उसके ऊपर कौन से ग्रहों का प्रभाव अन्य आ रहा है। आई होप अब क्लियर हो गया होगा मेरा पॉइंट।
जी सर, अब काफी हद तक क्लियर हो गया कि हमें डरना नहीं है।
वो पहले मैं बता रहा था लेकिन वो एग्जाम्पल नहीं दे पा रहा था, अब ज्यादा परफेक्टली क्लियर हो।
हम हमें
अब ऐसे ही आपका ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड है, ट्वेल्थ हाउस बेसिकली आपके खर्चे का भाव है एक्चुअली ना, शोज योर एक्सपेंडिचर्स, और यही जो है आपका इन्वेस्टमेंट का भाव है एक्चुअली,
जी। बिल्कुल। जी सर।
है ना। जहां पर भी जाएगा वहां से रिलेटेड खर्चे दिखाएगा, जो भी प्लेनेट वहां बैठे होंगे वो खर्चे दिखाएगा। फिफ्थ हाउस के अंदर है, इसका मतलब आपकी एजुकेशन के लिए ज्यादा खर्चे करने के पड़ेंगे आपको लाइफ के अंदर, अवेयर होना है। फोर्थ हाउस के अंदर है, घर के लिए करने पड़ेंगे साहब।
तो वो उसका लॉर्डशिप लेकर के क्या हुआ है। अब देखिए प्रॉब्लम कब आती है इन्हीं फैक्टर्स के साथ में। मान लीजिए सिक्स्थ हाउस का लॉर्ड, एट्थ हाउस का लॉर्ड, दोनों के दोनों बैठे हुए हैं और वहां पर जो है उनके साथ में आकर के राहु केतु बैठा हुआ है, या गुलिका आ गया, या चौसठवां नवमांश का आ गया, बाईसवां द्रेष्कान्वा आ गया, जो या अवयोगी प्लेनेट आ गए, तो ये नेगेटिव पॉइंट्स अगर ऐड हुए हैं तब प्रॉब्लम्स आती है, अदरवाइज नहीं आती।
तो मतलब हमें सिंगल चीज से डरना नहीं है, हमें पूरा समझना है, हमें देखना है।
सिंगल चीज कभी प्रॉब्लम नहीं।
कभी हमें समझना है पहले, ऐसे सिर्फ ये नहीं डरना है कि अरे अष्टमेश यहाँ बैठ गया तो ये प्रॉब्लम होगा। हमें पहले समझना है उसको, क्या पता वहाँ पे गुरु की दृष्टि हो, उसको समझा ले, संभाल ले।
गुरु को दृष्टि हो, नाइन्थ लॉर्ड की दृष्टि हो। और एक चीज कही कि त्रिकोणेश हमेशा बचाने वाले होते हैं, बचाने वाले प्लेनेट्स यदि वहां पर हैं तो प्रॉब्लम्स नहीं आती।
जी सर, ये सर काफी मुझे लगता है एक ना एक क्लैरिटी मिली है, क्योंकि हमें हमेशा डाउट होता था। अब सर आपने एक वर्ड बोला था उपचय। उपचय हमें पता है तीन छः दस ग्यारह भाव को हम कहते हैं, और ये भी कहते हैं उपचय में जो भाव ग्रह चला गया वो हमेशा अच्छा होता है। तो क्या आपके मत में ये है कि आपने कभी एक्सपीरियंस करा कि सारे ग्रह उपचय में अच्छा रिजल्ट देते हैं या इसमें भी कोई हमें सोच देखना चाहिए?
देखिए उपचय स्थानों के अंदर जो स्पेसिफिकली बताया गया है, पाप ग्रह यदि आपके उपचय स्थानों में जाएंगे तो ये आपके लिए एक तरीके से राजयोग कारक स्थिति बन जाती है।
जी।
यदि आपके जितने भी पाप ग्रह हैं वो तीन छह दस ग्यारह भावों के अंदर, इन्हीं में भावों के अंदर यदि वो बैठे हुए हैं, this is one of the most amazing thing for you, और उसमें कोई संशय भी नहीं। उपचय स्थान एक्चुअली है क्या? तीसरा भाव आपका स्किल्स है, आपका कौशल है। छठा भाव जो है आपका कंपटीशन, जैसा मैंने बताया कि आपको कंपटीशन के अंदर आपके अंदर आगे बढ़ना पड़ेगा, सर्विस के अंदर आगे आना पड़ेगा, जॉब के लिए देखते हैं, सर्विस के लिए देखते हैं हम लोग। दशम भाव आपका कर्म है और ग्यारहवां भाव आपका लाभ, कर्म से मिलने वाला लाभ। अब मेन चीज ये कि तीन छह दस ग्यारह भावों के अंदर जो स्पेसिफिकली है पाप ग्रहों का इसलिए ज्यादा अच्छा है क्योंकि पाप ग्रह व्यक्ति विशेष को मेहनत ज्यादा करवाने के अंदर मदद करते हैं। अगर वहां पर बेनिफिक प्लैनेट्स बैठे हुए हैं तो बेनिफिक प्लैनेट्स इस लेवल का मदद व्यक्ति विशेष को नहीं करते, वो सॉफ्ट काइंड ऑफ वो है। अब समझना चीज को, देखिए एक एक लाइफ होती है व्यक्ति की जो कि केंद्र और त्रिकोणों के राज्यों के कारण चलती है। उन लोगों की लाइफ चलती है बहुत स्मूथली, हार्ड वर्क नहीं करना पड़ता उन लोगों को लाइफ के अंदर। लेकिन उपचय स्थान से लेवल से जब हम लोग देखते हैं ना, बहुत से लोगों को आप कहानियां सुनते हैं कि व्यक्ति ने शुरू से ही स्टार्ट किया, बहुत जीरो लेवल के ऊपर चले गए और फिर वो धीरे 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 आगे बढ़ते रहे। दैट इज अ उपचय स्थान कि व्यक्ति अपना कौशल, व्यक्ति ने अपना स्टार्ट किया, कौशल बढ़ाया, अपना ज्ञान किसी चीज का लिया उसने, और ज्ञान लेने के बाद में व्यक्ति आगे बढ़ता हुआ सर्विस के अंदर चला गया, अपने कर्म से उसने अपने लाभ का जो रास्ता तय कर लिया।
ओके।
ओके, तो मतलब जो केंद्र और त्रिकोण वाले हैं उनको हम कह सकते हो सिल्वर स्पून वाले राजयोग हैं। सिल्वर स्पून मिला, सिल्वर स्पून मिला, सपोर्ट से चला।
वो यस, यस, सिल्वर,
बट तीन छः उपचय वाले अपनी मेहनत से, अपने कौशल से, अपने कर्म से आगे बढ़े।
अपनी मेहनत एक तरीके से क्रांतिकारियों के जरिए जितने भी सोच वाले हैं, दैट इज उपचय।
ओके।
इन फैक्ट ये है कि जितने भी क्रांतिकारी, अगर आपके मन में किसी क्रांतिकारी विचारों का अगर आएगा, जिन्होंने पूरा का पूरा नक्शा चेंज कर दिया दुनिया का मान लीजिए, देश का मान लीजिए, सुभाष चंद्र बोस जी मान लीजिए, बाबा साहब मान लीजिए, ये एक्चुअली उपचय स्थानों का वो है। इनके चार्ट्स के अंदर आपको उपचय स्थानों का बहुत महत्वपूर्ण रोल मिलेगा, जहां पर वो बोलता है ना कि स्ट्रेंथ मैंने बस मन में ठान ली तो मैं कर लूंगा। और एक लाइफ होती है केंद्र त्रिकोणों के अंदर जिसके अंदर जो है स्मूथली आगे चलता जा रहा है, व्यक्ति को इतना कोई संघर्ष नहीं करना पड़ रहा है। तो ये डिफरेंस है वहां पर ना। अच्छा, उसमें एक चीज और होती है, उपचय स्थानों में यदि आपका टेंथ हाउस कनेक्टेड नहीं है, टेंथ हाउस का होना बहुत ज्यादा आवश्यक है। टेंथ हाउस नहीं है, टेंथ टेंथ हाउस यदि उसके अंदर उसके अंदर आपका टेंथ हाउस अगर कनेक्टेड नहीं है तो आपके त्रिषडाय भाव बन जाते हैं, तीन छह और ग्यारह।
सर ऐसा क्यों? हाँ, वही पूछा था, टेंथ ऐसा क्यों? जी, वो भी है। ग्यारह।
If tenth is not connected, मतलब आप कर्म से नहीं जुड़े हुए हैं, तो केवल ये भाव जो है, एक आपकी इच्छा का हो गया, एक आपका कंपटीशन का हो गया, और एक इच्छा की पूर्ति के लिए लड़ने वाला हो गया कि वो बस इच्छा की पूर्ति की सोच है, कर्म वहां पर नहीं है। कर्म नहीं है तो मतलब आपके वो त्रिषडाएं हैं, वो लाइफ के अंदर मोस्ट वर्स्टेज हाउस हो जाएंगे।
जी जी। तो ये सर काफी अच्छा है, मतलब हम कितना सटल तरीका है, एक उपचय और त्रिशड़ाई में सिर्फ एक दशम का फर्क है, पर दृष्टिकोण चेंज होता है कैसे समझे चीजों को। अब सर आपने अब हमें बताया है त्रिशड़ाई बोले हैं तो उसमें आता है एकादश भाव। तो एकादश भाव से मेरा क्वेश्चन है, सब भाव में होता है कि हर भाव के बहुत सारे सिग्निफिकेटर हैं उनके, जिनको हम कहते हैं उनके कारक कारकत्व है हर भाव के अंदर। अब एकादश से हम रोग भी देखते हैं, एकादश से हम आय भी देखते हैं, तो हम इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करें कि कब हमें ये रोग स्थिति प्रदान करेगा और कब एकादश भाव हमें आय देगा या हमारी विश फुलफिल करेगा। एक एकादश का एग्जाम्पल ले रहे हैं क्योंकि होता ही सब में है, सब भाव कहीं ना कहीं कॉन्ट्रैक्टिव रिजल्ट हमें बता रहे होते हैं।
देखिए, इलेवेंथ हाउस जो है आपका, ग्यारहवा भाव जो है, देखा जाए तो त्रिषडायश के अंदर अगर सबसे ज्यादा कोई नेगेटिव हाउस अगर बताया गया, that is your eleventh house बताया है ना।
जी सर।
और एक हमेशा ये प्रश्न भी होता है लोगों का कि भाई इलेवेंथ हाउस तो बहुत अच्छा हाउस है ना, मुझे लाभ ही मिलेगा क्योंकि धन के लिए जीवन चल रहा है, हर इच्छा की पूर्ति के लिए आपका लाभ स्थान की आवश्यकता है, तो वो बोले वो खराब कैसे हो सकता है।
जी, वो बस कोशिश कर। बिल्कुल।
प्रश्न ये भी सही है त्रिषडायश के अंदर। और ऋषि मुनि कह रहे हैं कि साहब यही भाव है जो परेशान करने वाले भी है।
बिल्कुल, उपचय भी है, त्रिशडाय भी है।
इन फैक्ट ये है आपका इलेवेंथ हाउस जो है, ये फोर्थ हाउस से आपका एट्थ हाउस हो गया।
जी सर।
मतलब यह है कि आपके जो घर का या जो आपका सुकून है या जो चैन है या जो सुख है उसका नाश कौन कर सकता है? That is your eleventh house.
Ji sir.
छठे भाव से छठा हो,
बिल्कुल।
है ना। छठा भाव किस चीज का? रोग, ऋण, रिपु एंड ऑल, है ना।
ऋण रिपु।
तो यही चीजें हम लोग इलेवेंथ हाउस से भी देख सकते हैं।
जी सर।
आप देखेंगे कि धन के लिए कभी परेशान वाला भाव नहीं। अगर किसी की दशा चल रही है इलेवेंथ लॉर्ड की, यदि दशा चल रही है किसी की ना, तो मोस्टली आप पाएंगे कि वहां पर धन की स्थितियां बहुत अच्छी हैं, लेकिन वहां पर health issue, different kind of परेशानियां लाइफ के अंदर, अलग तरीके की परेशानियां व्यक्ति विशेष को फेस करना पड़ता है। तो इलेवेंथ हाउस जो है, इसको हम लोग ये ये कहेंगे कि ठीक है, it's not a bad house. अब इसको मैं बैड कहूं, लोगों को पैसा भी चाहिए आज की डेट के अंदर।
सर बिना पैसे के तो काम हो ही नहीं सकता।
बहुत से लोग तो ये कहते हैं, कई बार लोग पूछते हैं मुझसे, बोले कि सर मुझे तो लाभ चाहिए, तो क्या मैं लाभ का रतन पहन लूं? भाई क्यों पहन लो, आपको परेशानी आ जाएगी लाइफ के अंदर।
हम्म हम्म। ये ये सब आता है क्वेश्चन, क्योंकि जब हम ज्योतिष शुरू करते हैं ना तो हमें अच्छा दिखता है पैसा इलेवेंथ हाउस, और कैसे इंप्रूव करना है हमने देखा है रतन पहन के करते हैं, तो क्वेश्चन आ ही सकता है, आता है हमेशा।
इसके अंदर निर्भर करता है आपकी कौन सी दशाएं चल रही है, डिफ्रेंशिएट करने के लिए, और मुझे देखना क्या है।
जी।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो भाव है इलेवेंथ हाउस के अंदर, कोई प्लैनेट्स कहीं पर भी बैठे हुए हो सकते हैं। मान लीजिए छठे भाव में प्लैनेट्स हैं या एट्थ में प्लैनेट्स हैं, तो ऐसा नहीं है कि आप देखते ही बोलते हैं कि साहब ये सारे के सारे प्लैनेट्स खराब है, व्यक्ति का तो लाइफ खराब हो गया, ऐसा हो गया। इनफ फैक्ट ये है कि वहां पर त्रिकोण त्रिकोणेशों की क्या पोजीशन बनती है, केंद्रेश किस प्रकार से बैठे हुए हैं, उनकी आपस के अंदर किस प्रकार से गणनाएं बनी हुई है, और ठीक वैसे हम लोगों का इलेवेंथ हाउस लॉर्ड को देखना है ना, कौन सी दशा व्यक्ति विशेष की चल रही है, मारक की दशा चल रही है आपकी, या आपकी जो दशा है किसी योगकारक ग्रह की दशा चल रही है, या त्रिकोणेश की दशा चल रही है, उन दशाओं के ऊपर निर्भर है कि आपके उस दशा अंतरदशा के अंदर ये प्लेनेट जो आएगा वो किस प्रकार से आपको रिजल्ट प्रदान करेगा। हालांकि ये विषय एक ऐसा है कि इसके अंदर जब तक एग्जाम्पल चार्ट्स नहीं ले जाएं तीन चार, तब तक आप नहीं समझ पाएंगे दशा अंतरदशा का। तो मैं समझूंगा कि ये इलेवेंथ जो, हालांकि एक वीडियो मैंने बना रखा है पहले, मेरे को याद आया मैंने बनाया हुआ है इसके ऊपर भी, तो मैं चाहूंगा कि एक बार वो वीडियो आप लोग जरूर देखिए इलेवेंथ हाउस का।
जी। ठीक है सर, हम इसको सर हम कोशिश करेंगे साथ में पिन कर दें, ताकि जब आए तो एक सजेशन भी आ जाए उसी वीडियो का।
यस यस, वो सजेशन आप, क्योंकि वो यहाँ पर वो कंप्लीट नहीं हो सकता वो, क्योंकि वो बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट, मेरे ख्याल शायद एक घंटे का सेशन है वो।
नहीं नहीं सर, बिल्कुल नहीं, वो तो फिर एक ऑफ टॉपिक हम पूरा इलेवेंथ भाव पे ही चले जाएंगे फिर।
यस
तो सर अच्छा, हम समझ रहे हैं कि इलेवेंथ, क्योंकि हर भाव में कहने के कॉन्ट्राडिक्टरी रिजल्ट होते हैं, तो उनको समझने के लिए कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमें एक अपना एक्सपर्टीज, अपना थोड़ा सा एक कॉशियस रखना पड़ेगा।
जी जी।
अब सर एक ना बहुत ही कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, मतलब बहुत बुक्स में कंफ्यूजन होता है, पिता का स्थान नवम है या दशम? लोग कहते हैं नॉर्थ इंडिया दशम भाव देखता है, साउथ इंडिया नवम भाव से देखता है। आप क्या कहते हैं इस पे?
देखिए, ये एक्चुअली शुरू से कंट्रोवर्शियल रहा है, लोग बाग आपस में लड़ते भी हैं, अलग-अलग पद्धति अलग-अलग चीजें कहते हैं।
जी।
मेरा स्पष्ट रूप से मानना यह है कि ninth house is for the father, इसके अंदर कोई भी किंतु या परंतु नहीं है। और नाइन्थ हाउस के साथ में जो उसका कारक ग्रह है सूर्य, यदि पिता के लिए आपको कोई चीज देखनी है तो आप नाइन्थ हाउस देखिए, और नाइन्थ हाउस का कारक ग्रह सूर्य बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण आपका जो भूमिका है वो निभाता है, इसके अंदर कोई दो राय नहीं। बाकी बहुत से लोग जो है टेंथ मानते हैं, लेट इट बी, सबका अलग अलग है
तो सर आपके मत से नाइन्थ हाउस ही हमें फादर के लिए देखना चाहिए।
मेरे हिसाब से। उसका लॉजिकल रीजंस भी है। मैं जैसे कि अगर मैं कई बार बताऊं कि फादर का नाइन्थ हाउस जो है, आ, जो फादर है उसका फिफ्थ हाउस और संतान का नाइन्थ हाउस वो हमेशा आपको कनेक्ट मिलेगा किसी न किसी रूप के अंदर, तो वो मिलता है यहाँ पर देखने का।
जी। तो मतलब तो हम इसको यहाँ पे कह सकते हैं कि ये कंफ्यूजन दूर करके हम नाइन्थ हाउस से देखें, नाइन्थ हाउस को टेस्ट करें, हमें रिजल्ट्स बेटर मिलने के चांसेस ज़्यादा है नाइन्थ हाउस से ही।
देखिए, जो, जो भी पद्धति आप यूज में ले रहे हो, मेरे हिसाब से जैसे कि शायद वो टेन, टेंथ हाउस लेते हैं, तो जो भी पद्धति आप यूज में ले रहे हो उसको यूज में लीजिए।
हाँ।
एज अ वैदिक मैं नाइन्थ हाउस को मान करके चलता हूँ, नाइन्थ हाउस से मुझे वहीं से रिजल्ट मिले हैं। मैंने कभी भी अ, ऐसा नहीं देखा कि टेंथ हाउस से जाकर के उसको रिजल्ट, अच्छा चेक तो ऑब्वियसली मुझे करना ही है।
उसके बिना तो सर हम आगे कैसे बढ़ेंगे?
कंफ्यूजन के केवल एक ही तरीके से आप कंफ्यूजन से बाहर आ सकते हैं कि आप वर्क कीजिए, और जितने चार्ट्स के अंदर आपने वर्क किया और फिर उसके बाद में आपने जो ऑब्जर्व किया उसको आप फॉलो कीजिए।
जी।
तो मैं इस पे यह भी नहीं बोलूंगा कि दिनेश सर ने बोल दिया आपको कि नाइन्थ हाउस ही लो, तो ऐसा नहीं है। मेरा कहना यह है कि आप यूज में लीजिए। मेरे अनुसार जो नाइन्थ हाउस से रिजल्ट मुझे मिले हैं हमेशा, और हमेशा अच्छे रिजल्ट मिले हैं वैदिक अनुसार।
जी जी।
बाकी आप लोग टेस्ट कीजिए किस प्रकार से आपको रिजल्ट मिले, go for it.
जी सर, हम इसको टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे भी क्या रिजल्ट मिले। तो सर मेरा बस ये पाँच सात क्वेश्चंस थे ताकि एक इंट्रोडक्शन हो जाए भाव को लेके। कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ कंफ्यूजन होती है, त्रिषडाय हो गए, त्रिक भाव हो गए, उपचय हो गए, तो बस उसी के लिए सोचा आपसे मिले, एक छोटा सा सेशन करें। बाकी तो वर्कशॉप में हम आपसे मिलेंगे क्लासेस में और सीखेंगे भावों के बारे में पूरा।
Thank you so much, आपने मुझसे प्रश्न किए दीपक जी, और मैं आशा करता हूं कि आपके सभी प्रश्नों के जो उत्तर मैं आपको मिल पाए होंगे। रेस्ट बाकी हम लोग और वीडियोस में देखते रहेंगे।
नहीं सर, प्रश्न के उत्तर मिला और बहुत अच्छे मिले, मैं उम्मीद नहीं कर रहा था कि इतनी क्लैरिटी से आंसर मिलेगा। थैंक यू सर, आपने अपना टाइम दिया, थैंक यू सो मच.
नमस्कार, थैंक यू.
नमस्कार।